नमस्कार दोस्तों, Study ninety one में आप सबका हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। जल्दी से सभी लोग फटाफट लाइव आ जाइए और शानदार महत्वपूर्ण प्रश्नों के श्रृंखला को आइए हम सब देखते हैं, ठीक ना। ये आपको जो है कि तिहत्तरवीं श्रृंखला है। जल्द ही हम लोग शतकवीर होने वाले हैं, लगभग आपको जो है आधी मंजिल दूर है ऐसे कह सकते हैं शतकवीर होने में, ठीक ना। तो हम लोग पचहत्तर के आसपास पहुंच रहे हैं और जल्द ही शतकवीर भी होंगे। सुपर टेट में पैंतालीस क्वेश्चन गुने सौ कर लीजिएगा, लगभग साढ़े चार हजार प्रश्नों की श्रृंखला मैंने आपको पढ़ाया। तो इतना तो आप सबको पता ही होगा कि इतने में कम से कम बहुत ज्यादा से ज्यादा प्रश्न आप सबको याद भी हो गया होगा। लगभग सभी सेगमेंट से आप देखिए तो मैं कोई ऐसा सेगमेंट नहीं जहां से मैंने आपको प्रश्न न पढ़ाया हो, ठीक ना। तो एकदम कॉपी कलम लेकर आप पुनः बैठ जाइए और स्वयं का आकलन करने के लिए कि कितना सही होता है ये बहुत बड़ा मायने रखता है। आप वन टू थ्री फोर रोज मैं बोल दिया हूं कि आप कर लिया करिए और प्रश्नों को देखा करिए कि कितने आपके सही हुए, कितने आपके गलत हुए। क्योंकि कुछ आज के प्रश्न में, कुछ कल के प्रश्न में आपको कुछ कठिन प्रश्न भी थे, ठीक है ना, जो कि जल्दी आम कॉमन लोग ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन परीक्षा है परधन इच्छा, दूसरे के इच्छा के अनुसार, ठीक है ना। जहां पे परीक्षा हाल में आप किसी से पूछ नहीं सकते, ऐसे ही घर पे भी आप ईमानदारी से कॉपी कलम लेकर बैठिए और आकलन करिए कि किन किन प्रश्नों का गलत जवाब आप सबसे हुआ है। मुझसे भी हो जाता है, ठीक ना, तो आप सबसे तो होना स्वाभाविक सी चीजें हैं, हर किसी से गलतियां होती हैं और गलतियों से ही सबक लेना चाहिए। ये देखिए, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री विश्वास मत हारने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री बन गए हैं? ये आपको बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के हैं, या स्टीफन लोफवेन स्वीडन के, या आपको जो है के पी शर्मा ओली नेपाल के, या मोख्तर ओ ओ अने माली माली के। तब बताएगा कि आपको जो है हाल ही में स्वीडन के प्रधानमंत्री जो है विश्वास मत हासिल करने वाले यानी न हासिल करने वाले पहले प्रधानमंत्री बन गए हैं, ठीक। स्वीडन जो कि आपको जो है कि यूरोप का देश है, ठीक ना, और ये बड़ा ही ईमानदार किस्म का देश है। पहली बार विश्व में जनगणना आपको स्वीडन से ही प्रारंभ हुई थी। तो ये महत्वपूर्ण बातों के साथ साथ स्वीडन की राजधानी कहाँ है?
<coughs> तो इसकी राजधानी स्टॉकहोम है। कहां पे? स्टॉक स्टॉकहोम, इसकी राजधानी आपको स्टॉकहोम है। यदि बात की जाए इसके रुपए की तो वैसे यूरोपीय कंट्री का सदस्य होने के कारण इसकी मुद्रा यूरो है, लेकिन इसकी निजी मुद्रा भी है जिसे हम लोग क्रोना के नाम से जानते हैं। इसकी मुद्रा को क्रोना कहते हैं, ठीक ना, क्रोना के नाम से जाना जाता है। ये बातें याद रखे रहिएगा। हाल ही में किस संसद को राज्यसभा से निलंबित किया गया है? यानी किस सांसद को राज्यसभा से निलंबित किया गया है? राज्यसभा जिसे उच्च सदन के नाम से आपको जानते हैं, कौन किसे? तो उच्च सदन या बौद्धिक सदन, उच्च सदन या बौद्धिक सदन, बौद्धिक सदन या इसे है आपको जो है कभी न भंग होने वाला, कभी न भंग होने वाला सदन भी कहा जाता है, ठीक ना, होने वाला। इसका जो है अध्यक्ष कौन होता है? तो चौंसठ के तहत अनुच्छेद चौसठ के तहत जो है अनुच्छेद चौंसठ के तहत उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पदेन सदस्य होते हैं, पदेन पदेन सभापति होते हैं, पदेन सभापति होते हैं। और आपको जो है ये सभापति के द्वारा है शांतनु सेन जो T M C T M C Trinamool Congress के आपको ममता बनर्जी की पार्टी के सदस्य थे, इन्हें आपको जो है वैष्णव जो अश्विन कुमार वैष्णव के हाथों से पर्चा छीनने के कारण और फाड़ देने के कारण सदन से इन्हें बहिष्कृत कर दिया गया या सदन से इन्हें निलंबित कर दिया गया है। ऐसा काम उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू या राज्यसभा के पदेन सभापति वेंकैया नायडू के द्वारा यह काम किया गया। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? ये आपको उत्तराखंड, कर्नाटक, नागालैंड या पश्चिम बंगाल। तो बताइएगा कर्नाटक के मुख्यमंत्री येदियुरप्पा, ठीक ना, किसके द्वारा? वी एस येदियुरप्पा ने आपको इस्तीफा दिया है। C M V S V S Yadu Yediyurappa, अरप्पा, ठीक है ना, येदियुरप्पा येदियुरप्पा द्वारा आपको जो है त्याग पत्र दिया गया है और उनके स्थान पर आपको जो है बासवराज बोम्मई आपको नए सी एम बने हैं। नए सी एम कौन बने हैं? तो वासव वासव वासवराज राव बोम्बई बोम बोम्बई ये जो है बने हैं। और राज्यपाल कौन है? तो थावर चंद्र गहलोत, थावर चंद्र गहलोत, गहलोत साहब ये आपको हैं। और आपको राजधानी कहाँ है? तो आपको बेंगलुरु है, बेंगलोर है, बेंगलोर में आपको राजधानी है। यहाँ पे द्विसदनीय है, द्विसदनीय व्यवस्था है, ठीक ना, द्विसदनीय व्यवस्था है। ये बातें भी आप सब याद रखे रहिएगा, ठीक। तो द्विसदनीय व्यवस्था आपको दिया गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने किसे राज्यसभा का महासभापति नियुक्त किया है? आपको हरिवंश को, दीपक शर्मा वर्मा को, डॉक्टर पी पी के रामाचार्यलु को, या आपको पीयूष गोयल को। तो आपको राज्यसभा का सभापति आपको एम वेंकैया नायडू ने आपको जो है कि पी पी के रामाचार्यलु को नियुक्त किया है राज्यसभा का महासचिव, ठीक ना। राज्यसभा का महासचिव आपको जो है वेंकैया नायडू के द्वारा किसे नियुक्त किया गया है? तो पी पी के रामाचार्यलु को नियुक्त किया गया है। हाल ही में चर्चा में रहा चुनावी बॉन्ड क्या है? तो चुनावी बॉन्ड जो है राजनीतिक दलों को चंदा जो लेते हैं, ये आपको जो है चुनावी बॉन्ड के रूप में आपको जो है राजनीतिक दल के चंदा को जो है चुनावी बॉन्ड कहा गया है, ठीक ना। ये आप सब याद रखे रहिएगा। वैसे इसकी बिक्री एक से दस जनवरी दो हज़ार इक्कीस के बीच खुली हुई थी। क्यों? तो आप सबको पता है कि हाल ही में कुल पांच राज्यों में आपको चुनाव संपन्न हुआ था। ये पांच राज्य कौन थे? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक ना, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड दो, एक आपको पंजाब तीन, मणिपुर चार, गोवा पांच। इन पांच राज्यों में से चार राज्यों में बीजेपी की सरकार बनी है, जबकि पंजाब राज्य में आपको जो है कि अप, आप पार्टी की सरकार बनी है, ठीक। तो ये महत्वपूर्ण बातें आप सबके लिए है।
ई वी एम का प्रयोग संपूर्ण विधानसभा चुनाव में करने वाला पहला राज्य गोवा है। ये गोवा राज्य के द्वारा अपने विधान संपूर्ण विधानसभा में आपको ई वी एम मशीन का, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जिसे बोलते हैं, इसका प्रयोग जो है सर्वप्रथम गुजरात राज्य के द्वारा किया गया। ठीक, नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा जिलों में विधानसभा सीटें कहां हैं? तो सबसे ज्यादा आपको सीटों वाला प्रयागराज है। प्रयागराज में कुल बारह विधानसभा सीटें हैं, जिसमें से आठ बी जे पी ने जीती है और आपको चार जो है ये एस पी समाजवादी पार्टी के द्वारा जीता गया है। तो ये बातें भी आप सब याद रखे रहिएगा। वीडियो शानदार बुक हमारी संस्था की ओर से लिखा गया है और हम सबका जबरदस्त अथक परिश्रम इसमें है। आप सबके सुज्वल भविष्य के लिए, सुनहरे भविष्य के लिए हम सबके द्वारा एक एक कदम धीरे धीरे करके आप सबके नजदीक पहुंचने का प्रयास किया जा रहा है कि कैसे आपकी सफलता में अधिक से अधिक हमारा योगदान हो सके। इन्हें योगदान को देख बढ़ाने के लिए हम सबने आपको जो है राइटिंग की दुनिया में आए हैं, लिखने की दुनिया में, ठीक ना। इसके पहले सिर्फ हम सब आपको पढ़ाने का काम करते थे। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में सबसे कम उम्र के विधायक कौन बने हैं? राहुल राजपूत जी, अर्पणा सिंह जी, स्वतंत्र देव सिंह जी या अनिल राजपूत जी? तो राहुल राजपूत जो हैं ये सबसे कम उम्र के विधायक हैं। जब पूछे कि सबसे अधिक उम्र के विधायक कौन है, आप सबको बता दीजिए सबसे अधिक उम्र के, ठीक ना, अधिक उम्र के उम्र के विधायक कौन है भाई, कोई बताएगा? विधायक सबसे अधिक उम्र के विधायक, सर्वाधिक मतों से जीतने वाले विधायक, सर्वाधिक मत से मत से जीतने वाले विधायक वाले विधायक कौन है? सब बताइए आप सब, ठीक ना। न्यूनतम मत से मत से जीतने वाले विधायक वाले विधायक, ये सब के सब आप सब जवाब दीजिए। सारे प्रश्न आप सबके सामने है, देखें कमेंट बॉक्स में आप सब बताइए कि सबसे अधिक उम्र में कौन जीता है, सर्वाधिक मत से कौन जीता है और न्यूनतम मत से। चूंकि चुनाव जीतते समय बहुत लोग प्रचार कर दिए थे पंकज सिंह सबसे अधिक मत से जीते हैं, लेकिन पंकज सिंह जी नहीं जीते हैं, ठीक ना। ये आप सब जवाब दीजिएगा। तो सबसे आपको अधिक मत से जीतने वाले कौन है, तब ये बताइए।
ठीक, ये सबसे अधिक उम्र में चुनाव जीतने वाले आलम बेदी हैं, ठीक है ना, समाजवादी पार्टी से आलम बेदी, आलम बेदी साहब सबसे अधिक उम्र में, ठीक, सबसे आपको न्यूनतम उम्र में जो है ये सबसे सर्वाधिक मत से जीतने वाले कौन है? तो सर्वाधिक मत से सुशील कुमार वर्मा, सुनील कुमार वर्मा, ठीक ना, सुनील कुमार वर्मा, ये आपको जो है सुनील कुमार वर्मा साहब जो है कुमार वर्मा हैं। जबकि सबसे न्यूनतम मत से जीतने वाले कौन है? तो ये आप क्या जवाब दोगे? अशोक कुमार राणा, ठीक ना, अशोक कुमार राणा, ये आपको जो है कुमार राणा जो है ये साहब जो है सबसे न्यूनतम मत से जीते हैं, ये आप सब देख लीजिएगा। नेक्स्ट, जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग ने जम्मू क्षेत्र में कितनी सीटें आरक्षित की है? तिरालीस, सैतालीस, पैंतालीस या चालीस? तब बताइएगा जम्मू क्षेत्र में आपको जो है यह तिरालीस सीटें आरक्षित की गई हैं, जबकि कश्मीर क्षेत्र में आपको सैतालीस सीटें आरक्षित की गई हैं, ठीक है ना। परिसीमन आयोग द्वारा आपको जो है कि जम्मू में तिरालीस और कश्मीर में सैतालीस सीटें आरक्षित की गई हैं। नेक्स्ट, सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? तो सूचना का अधिकार अधिनियम जो है ये कब आया? अधिनियम आया तो ये दो हज़ार पांच ईस्वी में आपको जो है अधिनियम आया। बारह अक्टूबर दो हज़ार पांच को ये लागू हुआ। किसको छोड़कर? तो जम्मू कश्मीर को छोड़कर, कश्मीर को छोड़कर छोड़कर, ठीक ना। अब सूचना का अधिकार बच्चा जो है यह मौलिक अधिकार है। किस प्रकार का अधिकार है? तो मौलिक अधिकार है। और मौलिक अधिकार में बच्चा इसे उन्नीस वन के क में आपको शामिल किया गया है। प्रथम सूचना आयुक्त वजाहत हबीबुल्लाह थे। प्रथम सूचना आयुक्त जो थे आयुक्त वजाहत हबीबुल्लाह, वजाहत हबीबुल्लाह हबीबुल्लाह जो थे ये आपको जो है प्रथम सूचना आयुक्त हुआ करते थे।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जीवन के अधिकार को मान्यता दिया गया है? जीवन का अधिकार मतलब प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, दैहिक स्वतंत्रता, ठीक ना, स्वतंत्रता का अधिकार, का अधिकार इसी अधिनियम के तहत आपको विदेश जाने का अधिकार भी आपको इसी के तहत है। ये आपको आर्टिकल नंबर इक्कीस में आपको वर्णन किया गया है, जीवन के अधिकार की बातें की गई हैं, ठीक ना। तो ये बातें। और आर्टिकल बीस जो है, एक बार एक आपको जो है एक अपराध के लिए एक बार में ही एक ही सजा दी जा सकती है, एक से अधिक नहीं, ठीक ना। तो ये आपको बीस में है। ये आ, जब राष्ट्रीय आपात लागू होता है तो आपातकाल के दौरान आर्टिकल बीस और इक्कीस जो है ये निलंबित नहीं होते हैं, ठीक ना। आर्टिकल बीस और इक्कीस आपातकाल के दौरान निलंबित नहीं होते हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा शिक्षा का अधिकार आपको जो है ये जोड़ा गया है, शिक्षा का अधिकार, ठीक ना। तब बताइएगा शिक्षा का अधिकार जो है ये आपको छियासीवें संविधान संशोधन, संविधान संशोधन संशोधन आपको जो है ये दो हज़ार दो के तहत, दो हज़ार दो छियासीवां संविधान संशोधन, ठीक। ये शिक्षा का अधिकार कब लागू हुआ, तो ये आपको इसको कहां पे शामिल किया गया, शामिल किया गया तो इसे अनुच्छेद इक्कीस क में, अनुच्छेद इक्कीस क में, यानी अब शिक्षा का अधिकार जो है यह मौलिक अधिकार है। किस तरह का अधिकार है, तो मौलिक अधिकार है, ठीक। इसे लागू कब किया गया, लागू तब बताइएगा एक अप्रैल दो हज़ार दस ईस्वी को आपको जो है लागू किया गया। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब आया, तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम, ठीक ना, शिक्षा का अधिकार अधिनियम अधिनियम दो हज़ार ये नौ में आया और दस में ये लागू हुआ। ये बातें आपको जो है छह से चौदह छह से चौदह वर्ष के बालकों के लिए बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, ठीक ना, एवं अनिवार्य शिक्षा, ये बातें आपको किया गया है। तो ये आप सबके लिए ये महत्वपूर्ण बातें हैं, इसे पढ़ते चलिएगा, देखते चलिएगा, गलतियां ना हो जितना ज्यादा से ज्यादा।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शोषण के विरुद्ध अधिकार प्राप्त है? तो शोषण के विरुद्ध आपको जो है, तो शोषण के विरुद्ध आपको जो है बाईस एवं तेईस दोनों में आपको प्राप्त है। किसमें? बाईस तेईस यानी एक एवं दो दोनों में आपको प्राप्त है। ये दोनों में क्या प्राप्त है? तो यहां पे आपको जो है बंधुआ मजदूरी को प्रतिबंधित किया गया है। बंधुआ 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 मजदूरी का प्रतिषेध छेद, और यहां पर जो है छह से चौदह वर्ष के बालकों को कल कारखानों में में काम पर प्रतिषेध प्रतिषेध की बातें आपको किया गया है। तो ये बातें हैं, ठीक ना। ये आपको जो है इसे संरक्षित किसके तहत किया गया है? तो आपको बंधुआ मजदूर अधिनियम, बंधुआ मजदूर अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, और इसे प्रतिबंधित कब से किया गया है? तो बाल श्रम अधिनियम, बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत इसे प्रोटेक्शन प्राप्त है, ठीक ना। बाल श्रम संरक्षण अधिनियम आपको जो है उन्नीस सौ छियासी। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों को कारखानों आदि में नियोजन पर आपको प्रतिबंध की बातें आर्टिकल नंबर चौबीस के तहत ऐसी बातें की गई हैं, ठीक ना। आर्टिकल नंबर चौबीस में आपको जो है किसी भी खतरनाक कल कारखानों में काम करने पर छह से चौदह वर्ष के बालकों का को प्रतिषेधित किया गया है, वर्जित किया गया है, इसके तहत नहीं कर सकते हैं। U P triple S C video शानदार तरीके से हमारी संस्था की ओर से पढ़ाया गया है, इसे आप परचेज कर सकते हैं और जबरदस्त तरीके से आप सब पढ़ाई भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो एकदम सुपर टेट बैच हमारी संस्था की ओर से लॉन्च है, इसे आप सब मन लगा के पढ़िए और जितना ज्यादा से ज्यादा हो लाभ लीजिएगा, ठीक। चलिए ये देखिए, किस अनुच्छेद के तहत धर्म को मानने एवं प्रचार करने के स्वतंत्रता, बड़ा आजकल विवाद धरे हुए हैं पूरे जगत में, ठीक ना। देख रहे हैं जिस तरह से प्रोफेट मोहम्मद साहब के विषय में कहा गया, और जो भी आपको जो है ये सब सारे राजनीतिक मुद्दे हैं, देश इसके लिए सक्षम है, हम सबको इस पे बोलने की जरूरत नहीं है, ठीक ना। जहां इसकी जरूरत होगी वहां बोला जाएगा। तो ये देखिए आपको जो है पच्चीस, ये पच्चीस जो है ये धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है ना, धर्म की स्वतंत्रता स्वतंत्रता का का अधिकार, ठीक ना। यानी आप किसी से किसी तरह का बलात् आपको जो है धर्म या आपको जो है मत नहीं मनवा सकते हैं, उसको अधिकार है वो। और इसी के तहत इसी के तहत इसी के तहत आपको जो है सिख जो है कृपाण धारण करते हैं, कृपाण धारण करते हैं, धारण करते हैं। ये सारी बातें आपको बड़ा ये कृपाण वाला मैटर में बड़ा अभी आई ए एस में भी इंटरव्यू में आप सबसे पूछा गया कि भैया हिजाब को अनिवार्य नहीं है लेकिन किताब कृपाण क्यों धारण कर सकते हैं। तो सिख धर्म के आपको जो है नियम के अनुसार पांच क केस, कंघ, कड़ा और कृपाण ये अनिवार्य रूप से किया गया है, जबकि हिजाब का उल्लेख जो है ये नहीं है, ठीक ना। हिजाब आप अपनी सुविधा अनुसार कर सकते हैं धारण, नहीं कर सकते ये आपके ऊपर। लेकिन यदि किसी इंस्टीट्यूशन के द्वारा आपको एक ड्रेस कोड अलाउ है तो ऐसी स्थिति में आपको उस राज्य के ऊपर निर्भर करता है कि वह उसे किस तरह से अपनाएगा, ठीक ना। तो ये आपको बातें है। भाषा या लिपि संरक्षण का अधिकार आपको किसमें है? तो अल्पसंख्यक लोगों के लिए। किसके लिए? अल्पसंख्यक लोगों के ये अल्पसंख्यक, ठीक ना, अल्पसंख्यक, कौन अल्पसंख्यक है? तो आपको हिंदू धर्म को छोड़कर बाकी सभी अल्पसंख्यक है, चाहे मुस्लिम हुआ, बौद्ध हुआ, जैन हुआ, पारसी हुआ, ईसाई हुआ, ये सभी अल्पसंख्यक की श्रेणी में आते हैं। तो इनकी भाषा लिपि के संरक्षण का उल्लेख जो है आर्टिकल नंबर आपको उनतीस में किया गया है। किसमें? उनतीस में आपको जो है यह किया गया है, अल्पसंख्यकों के के भाषा लिपि के संरक्षण का अधिकार, ठीक। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को शिक्षण संस्थाएं खोलने का अधिकार है? तो शिक्षण संस्थाएं खोलने का अधिकार आर्टिकल नंबर तीस के तहत इन्हें प्राप्त है, ठीक ना। किसके तहत? तो आर्टिकल नंबर तीस के तहत आपको इन्हें प्राप्त है कि आप शिक्षण संस्थान खोल सकते हैं।
चलिए अगले प्रश्न में, राष्ट्रीय एकता के मार्ग में, मार्ग में आपको दो बार हो गया, मार्ग में बाधक तत्व कौन सा है? तो राष्ट्रीय एकता के मार्ग में बाधक भाषावाद भी है, क्षेत्रवाद भी है, सांप्रदायिकता है, यानी उपयुक्त सभी जो है ये राष्ट्रीय एकता के मार्ग में बाधक है, ठीक है ना। सब के सब राष्ट्रीय एकता के मार्ग में बहुत बड़े बाधक माने जाते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध किया गया है? तब ये आपको आर्टिकल नंबर पंद्रह में किया गया है। आर्टिकल नंबर चौदह में कहता है विधि के समक्ष समता का अधिकार। क्या कहता है? विधि के के समक्ष के समक्ष समता का अधिकार, ठीक है ना, समता का अधिकार की बातें आर्टिकल नंबर चौदह में किया गया है। पंद्रह में आपको ये किया गया है। सोलह में आपको जो है कि नियोजन में आपको यानी रोजगार में आपको जो है नियोजन में अवसर की समानता, नियोजन में नियोजन में अवसर की समानता के समानता, कहीं कहीं रोजगार में अवसर की समानता लिखा है, ठीक ना, रोजगार में अवसर के समानता के समानता की बातें किया गया है। आपको जो है सत्रह में अस्पृश्यता का अंत है, यानी अस्पृश्यता का अंत या छुआछूत का अंत या छुआछूत का अंत, ये बातें आप सब देख रहे हैं। तो ये महत्वपूर्ण बातें यहीं पे है। और बाकी धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध जो है ये बातें किया गया है। भारतीय संविधान के देखो एक से लेकर इक्यावन तक आप सभी से विनम्र निवेदन है कि पूरे एक से इक्यावन तक सारे आर्टिकल रट डालिए, कहीं से भी कोई भी दिक्कत ना आवे, कहीं से कोई भी प्रश्न ना छूटे, यही आप सबसे उम्मीद अपेक्षा भी करते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के हितों की बात की गई है? तो ये आर्टिकल नंबर छियालीस, ठीक ना, आर्टिकल नंबर छियालीस में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के आपको जो है हितों के संरक्षण के बातें की गई हैं। ये राज्य के नीति निदेशक तत्वों में है, ठीक ना, राज्य के राज्य के नीति निदेशक तत्व, निदेशक तत्व में ये बातें आपको की गई है। ठीक, ये इसमें किसमें उल्लेख है? तो भाग जो है चार में है। अनुच्छेद जो है ये आपको छत्तीस से लेकर इक्यावन तक किया गया है। और आयरलैंड के संविधान से आयर आयरलैंड के संविधान से के संविधान से इसे लिया गया है। ठीक है ना, तो आयरलैंड के संविधान से इसे लिया गया है, ये बातें याद रखिए। हिंदी इंडिविजुअल संस्था के द्वारा जबरदस्त तरीके से लिखा गया है, आप इसे परचेज कर सकते हैं और खूब शानदार तरीके से इसे पढ़ भी सकते हैं। तो एकदम सभी लोग जबरदस्त तरीके से मन लगा के पढ़िए, कहीं से भी कोई भी चीजें आपकी छूटे ना, ठीक ना। तो इस तरह से आप सबसे विनम्र निवेदन है कि खूब मन लगा के जितना ज्यादा से ज्यादा हो उतना पढ़ें और सफलता को प्राप्त करिए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पंचायत में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के आरक्षण की बातें की गई हैं? तो ये आर्टिकल नंबर दो सौ तिरालीस डी, ठीक ना, इसी में आपको पंचायती राज में आरक्षण की बातें की गई हैं। इसी के तहत एस सी, एस टी, ठीक ना, ओ बी सी और महिलाओं के आपको जो है महिलाओं के आरक्षण की बातें आपको जो है दो सौ तिरालीस में किया गया है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किस अनुच्छेद के तहत हुआ है? तो तीन सौ अड़तीस आर्टिकल के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन हुआ है। और आप लोग बताइएगा वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में आपको अध्यक्ष कौन है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप सब बताएंगे कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है, ये कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान के किस संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग जो है को दो भागों में विभाजित किया गया, ठीक ना। तो ये एक आपको जो है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और एक राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति, ये दो भागों में इसे विभाजित किया गया था। ये आपको कहवा संविधान संशोधन, तो उनासीवां संविधान संशोधन के तहत इसे दो हज़ार तीन ईस्वी में आपको गठित किया गया है। कितने में? दो हज़ार तीन में इसका गठन किया गया है।
संविधान का अनुच्छेद छियालीस किससे संबंधित है? तो अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के अभिवृद्धि के हितों के अभिवृद्धि से संबंधित आपको आर्टिकल नंबर छियालीस है, ठीक है ना। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के जो है के हितों के अभिवृद्धि से संबंधित आपको है, ठीक। तो ये महत्वपूर्ण बातें रही। नेक्स्ट, अस्पृश्यता जो है अधिनियम यानी अपराध के रूप में इसे कब पारित किया गया? तब बताइएगा उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ पैंसठ या उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में। तो ये आपको जो है उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में आपको पारित हुआ। और इसका उल्लेख कहाँ है? तो अनुच्छेद आपको जो है आ, आ, अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत, ठीक, अस्पृश्यता का अंत का अंत आपको उल्लेख किया गया है, ठीक। लेकिन आज तक इसका समाधान नहीं निकल पाया है। कहीं ना कहीं रूट स्तर पे आज भी यह कुप्रथाएं विद्यमान है जो कि हमारे जड़ें को एकदम हिला के रखती हैं। नेक्स्ट, पिछड़ा वर्ग आयोग कब गठित किया गया? तो पिछड़ा वर्ग आयोग जो है ओ बी सी, इसका गठन उन्नीस सौ आपको तिरपन ईस्वी में ही आपको इसका गठन हो गया था। कब? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन हुआ था। और इसके पहले अध्यक्ष काका केलकर का नाम सुने होंगे, काका कालेलकर साहब जो थे इसके पहले अध्यक्ष के रूप में थे, ठीक। नेक्स्ट, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट सौ पी डी एफ आपको वीडियो लेक्चर है, फ्री टेस्ट सीरीज है, स्मार्ट पी डी एफ मटेरियल है, ऑफलाइन डाउनलोड करने की भी है। साथ ही साथ हमारे पास यू पी टेट के भी बैच है जिसमें आपको जो है पाँच सौ लेक्चर है, फ्री पी डी एफ आपको क्लासेस है, रिवीजन क्विक बूस्टर भी है। साथ ही साथ आपको जो है डाउट सेशन भी हमारी संस्था की ओर से दिया जाता है, आप इसे परचेज कर सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट देखिए, ये माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ किसकी पुस्तक की रचना है? ये my experiment with truth ये आपको जो है महात्मा गांधी जी के द्वारा आपको जो है पुस्तक है। ये इनके आत्मकथा है, यानी ऑटोबायोग्राफी है, आत्मकथा, ठीक ना, ऑटोबायोग्राफी, ये इनके ऑटोबायोग्राफी है। और किस भाषा में है? तो ये गुजराती भाषा में है, ठीक ना। एक्सपेरिमेंट विथ my truth ये महात्मा गांधी के गुजराती भाषा में आपको लिखित आत्मकथा है, ठीक ना। तो ये बातें आप सब याद रखिए, जानते चलिए। नेक्स्ट, झारखंड का गठन आपको कब हुआ? तो झारखंड का गठन यानी एक नवंबर को किसका गठन है? ये पंद्रह नवंबर और नौ नवंबर कर लो, ठीक ना, ये यहीं पे कर लो नौ नवंबर, ये ज्यादा अच्छा है, ये नौ नवंबर दो हज़ार कर लो। तो ये तीन राज्य जो हैं ये नौ नौ एक नवंबर, नौ नवंबर और पंद्रह नवंबर को तीन राज्यों का गठन हुआ है। एक नवंबर को आपको किसको हुआ है? तो उत्तराखंड का, उत्तराखंड का पहले उत्तराखंड गठित हुआ, फिर आपको जो है पंद्रह नवंबर को ये झारखंड बना और इसके बाद आपको नौ नवंबर को छत्तीसगढ़ बना, छत्तीसगढ़। तो इस तरह से आप याद कर लीजिए ये। और फिर दो जून दो हज़ार चौदह, दो जून दो हज़ार चौदह को जो है तेलंगाना, तेलंगाना आपको जो है नए राज्य के रूप में बना। वर्तमान समय में कुल आपको उनतीस राज्य और आपको जो है अट्ठाईस राज्य और आपको आठ केंद्र शासित प्रदेश है। अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग किसने किया था, यानी किस कमीशन के द्वारा किया गया था? कि cabinet mission, Cripps mission, Simon mission या भारत शासन अधिनियम। तब आप बताइएगा कि ये शब्द जो है पहली बार प्रयोग आपको किसके द्वारा, तो साइमन कमीशन के द्वारा किया गया था अनुसूचित जाति शब्द का, ठीक ना। ये साइमन कमीशन का गठन कब हुआ था? तो इसका गठन जो है उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। ये भारत कब आया, यानी आया भारत कब आया, तब ये उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में भारत आया। इसका अन्य नाम क्या है? अन्य नाम तो इसे white commission, white white commission के नाम से भी जानते हैं, ठीक ना, इसे व्हाइट कमीशन भी कहते हैं। ये महत्वपूर्ण बातें आप सबको बता दें कि इसके साथ साथ इसके द्वारा आपको जो है किसके सुझाव पर इसमें एक भी भारतीय नहीं थे, तो लॉर्ड इरविन, लॉर्ड इरविन के सुझाव पर सुझाव पर भारतीयों को शामिल नहीं किया गया था, को शामिल नहीं किया गया था।
नहीं किया गया। और इसके वापसी के लिए Simon commission go back, Simon commission go back, go back का नारा लगा का नारा लगाया गया, ठीक। और इसी के समय लाला लाजपत राय पर सैंडर्स के द्वारा लाठीचार्ज करा दिया गया, जिसमें लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है। ये बातें भी आप सबको पता है। हरिजन नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया? हरिजन सेवक संघ, ठीक ना, हरिजन सेवक संघ संघ इसकी स्थापना उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में गांधी जी द्वारा किया गया। और हरिजन समाचार पत्र का भी प्रकाशन गांधी जी ने ही किया। कब किया? तो उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में हरिजन नामक समाचार पत्र का प्रकाशन गांधी जी द्वारा आपको किया गया। किसके द्वारा? गांधी जी द्वारा आपको जो है उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में ये आपको शुरू किया गया। संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति जो थे ये आपको ये सात सदस्यीय थी, सात सदस्यीय से थी, जिसके अध्यक्ष आपको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब जो थे ये आपको इसके अध्यक्ष थे। केंद्रीय आपको जो है केंद्रीय संविधान समिति, संविधान सभा, इसके अध्यक्ष आपको ये थे। और वहीं प्रांतीय संविधान सभा, संविधान सभा एवं मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार, अल्पसंख्यक आयोग, ठीक ना, ये सबके अध्यक्ष आपको ये रहते हैं। आपको जो है झंडा एवं तदर्थ समिति, झंडा एवं तदर्थ समिति, तदर्थ समिति, ठीक ना, के अध्यक्ष कौन रहते हैं? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये सारी बातें आप सब बता सकते हैं, जान सकते हैं। संविधान संशोधन द्वारा पंचायतों को त्रिस्तरीय रूप प्रदान किया गया। तब बताएगा ये आपको जो है किसके तहत, तो तिरपनवा तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, ठीक ना, के तहत आपको इसे त्रिस्तरीय रूप प्रदान किया गया। साथ ही साथ आपको जो है लागू कब किया गया, तो आपको जो है चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को आपको जो है लागू किया गया, ठीक ना, लागू हुआ। और इसी चौबीस तारीख को पंचायती राज दिवस, पंचायती राज दिवस के रूप में हम सब बच्चा मनाते हैं। ये बिल्कुल भूलिएगा नहीं, ये आप सब याद रखे रहिएगा, ठीक। तो ये महत्वपूर्ण बातें आप सबके लिए हैं। वहीं चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिका से है, नगर पालिका से है। ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ ये बानवे में, ये तिरानवे नहीं बानवे, ठीक ना, और ये तिरानवे में नगर पालिकाओं के गठन से का गठन, ये आपको तिहत्तरवां संविधान संशोधन है, ठीक। चलिए, यूपी पुलिस कांस्टेबल हमारी संस्था की ओर से शानदार तरीके से पढ़ाया गया है, इसे आप परचेज कर सकती हैं और आपकी सफलता में ये काफी सहायक भी सिद्ध होगा, यही हम सब उम्मीद भी करते हैं। नेक्स्ट, ग्राम पंचायत समिति के सदस्यता के लिए आपको न्यूनतम आयु कितना चाहिए, यानी ग्राम पंचायत के चुनाव लड़ने के लिए आपको जो है ये इक्कीस वर्ष के आयु होनी चाहिए। पंचायती राज व्यवस्था में चुनाव, पंचायती राज व्यवस्था, ठीक ना, व्यवस्था के तहत के तहत चुनाव लड़ने की आयु, ठीक ना, चुनाव लड़ने की आयु के आयु। और आपको जो है पच्चीस वर्ष किसके लिए, तो लोकसभा प्लस विधानसभा, विधानसभा के चुनाव लड़ने के लिए आपको जो है आपको कितनी आयु होनी चाहिए, तो ये। और आपको जो है इकसठवां संविधान संशोधन संशोधन उन्नीस सौ नवासी के तहत आपको कितना होना चाहिए, तो ये इक्कीस अठारह से घटाकर इक्कीस से घटाकर अठारह वर्ष कर दिया है, इक्कीस से घटाकर अठारह वर्ष आपको जो है मतदान की आयु, ठीक ना, मतदान की आयु। और तीस वर्ष जो है ये राज्यसभा प्लस विधान परिषद परिषद का चुनाव लड़ने के लिए। वहीं पे आपको पैंतीस वर्ष की आयु किसके लिए, तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, और राज्यपाल बनने के लिए आपको आयु कितनी होनी चाहिए? तो पैंतीस वर्ष होना चाहिए। ये सारी बातें आप सब लर्न कर लीजिए, अपने मन मस्तिष्क में बैठा लीजिए, इसके बाहर आपसे नहीं पूछा जाएगा। नेक्स्ट, अगले प्रश्न में महापौर का चुनाव कौन करता है? तो महापौर जो होते हैं ये कहां होते हैं? तो जहां नगर निगम होता है, नगर निगम, नगर निगम का अध्यक्ष जो है, का अध्यक्ष महापौर कहलाता है। और इसके जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से मतदान के द्वारा आपको महापौर का नियुक्ति की जाती है। ठीक, तो महापौर के नियुक्ति आपको की जाती है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन ये आपको कब आया, जिसे एन एच आर एम कहते हैं, नेशनल हेल्थ रूरल मिशन। ये दो हज़ार पाँच ईस्वी में आपको जो है यू पी ए सरकार के द्वारा आपको इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक ना। कब? तो दो हज़ार पाँच में बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच को, बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच को। और आपको यह दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान, पंचवर्षीय योजना के दौरान योजना के दौरान इसके आपको शुरुआत हुई थी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना की शुरुआत दो हज़ार सात में ऑप्शन के अनुसार, वैसे इसकी शुरुआत दो हज़ार आठ में हुई है, आठ में आंसर ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो इसलिए आप सात को लगाइएगा, लेकिन इसकी शुरुआत जो है दो हज़ार आठ में एक अप्रैल दो हज़ार आठ से इसकी शुरुआत हुई है, ठीक ना। ये आपको एक अप्रैल दो हज़ार आठ से इसकी शुरुआत हुई है, ठीक। तो ये बातें यहाँ पे आठ कर लीजिएगा, सात की जगह में आठ कर लेते हैं, ठीक ना। आठ में राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना आपको शुभारंभ हुआ है, ये बातें याद रखिएगा। आप सब गलतियां नहीं करिएगा, देखते चलिएगा, कहीं भी कोई गलती ना हो। ये रहा किसी दुर्घटना में घटित होने पर किस नंबर पर बातचीत करने पर एम्बुलेंस सेवा। एक लोग जो है अंडा खाए, यूट्यूब पे खूब प्रचार दे रहा है, अंडा खाए और पुलिस वाले को बुला लिए यू पी में, ठीक है ना, और तीन तीन एम्बुलेंस बनाए कि हमारे साथ अन्याय हुआ, हमको हमारे मन वाला अंडा नहीं खिलाया। ये तो हमारे यहाँ आपको जो सुविधा है ये आपको कितने नंबर पे डायल नंबर पे कर सकते हैं, तो बताइएगा कि एक सौ आठ नंबर जो है ये डायल नंबर है, ठीक है ना। हंड्रेड नंबर पे आप कॉल करके लड़ाई झगड़ा जो है उसको बुलाने के लिए आपको जो है हंड्रेड नंबर बुला सकते हैं। और आपको जो है एम्बुलेंस सेवा जो है एक सौ आठ नंबर, ये दुनिया के सबसे बड़े आपको सेवा मानी जाती है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? तो इसके स्थापना बच्चा आपको जो है उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में, यानी चौबीस अक्टूबर आपको उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को हुई। इसी चौबीस अक्टूबर को यू एन ओ दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इसकी स्थापना कहां हुई? तो स्थापना न्यूयॉर्क में हुआ, ठीक ना, न्यूयॉर्क में आपको हुआ, ठीक। अब यहां पे आप कर सकते हो इसके कुल कितने अंग हैं, तो इसके कुल छह अंग आपको हैं, छह अंग ये आपको हैं। इसका आपको महासचिव कौन है वर्तमान में? महासचिव तो <clears throat> इसके महासचिव, प्रथम महासचिव कर लो, प्रथम महासचिव तो त्रिगवेली, त्रिग त्रिगवेली जो है ये थे नॉर्वे के थे त्रिगवेली साहब। और वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान महासचिव आपको जो है महासचिव एंटोनियो गुटेरस, एंटोनियो गुटेरस गुटेरस ये आपको पोलैंड के हैं, ठीक है ना, पुर्तगाल की, सॉरी पुर्तगाल के आपको हैं एंटोनियो गुटेरस, ये आपको वर्तमान में है, ठीक। चलिए, ये नितिन सर के द्वारा हैंड रिटन नोट्स है, शानदार तरीके से हमारी संस्था की ओर से पढ़ाया गया है, इसे आप परचेज कर सकते हैं और मन लगा के पढ़ सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र के कितने अंग हैं? आ ही गया, कुल छह अंग हैं। छह अंग आपको कौन कौन से हैं? तो एक दो तीन चार पांच, ये आपको जो है पहला कर लीजिएगा महासभा, दूसरा आपको जो है सचिवालय, न्यास परिषद, परिषद, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय, आर्थिक एवं सामाजिक जो है आ, जो है संस्था आपको जो है इसका आर्थिक एवं सामाजिक परिषद एक हो गया, ठीक ना, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद।
न्यास परिषद है, परिषद। और क्या छूटा? महासभा, सचिवालय, न्यास परिषद, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय और आर्थिक एवं सामाजिक, और एक और छूट रहा है, क्या छूट रहा है, किसी को याद है? हाँ, सुरक्षा परिषद। ये आपको छह है, ठीक, ये छह आपको अंग है, ठीक। चलिए, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं? तो अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में कुल पंद्रह न्यायाधीश होते हैं। इसका आपको जो है, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय बच्चा the Hague में है। The Hague, Netherlands के आपको the Hague में है, नीदरलैंड, नीदरलैंड या हॉलैंड बोलते हैं, के हेग में है। इसमें आपको जो है न्यायाधीशों का कार्यकाल, न्यायाधीशों धे न्यायाधीशों धीशों का आपको कार्यकाल जो है कितने दिन का होता है? तो नौ वर्ष का होता है। प्रथम भारतीय आपको जो है कि अस्थायी न्यायाधीश के रूप में कौन हुए थे? तो आपको जो है न्यायमूर्ति न्यायमूर्ति आपको नागेंद्र सिंह सिंह प्रथम भारतीय भारतीय आपको न्यायाधीश, ठीक ना। ये बातें याद रखे रहिएगा। और आपको वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में दलबीर भंडारी, दलबीर भंडारी। ये सारी बातें आप सबके लिए है, ये गलती नहीं करिएगा। नेक्स्ट देखिए, ये अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का प्रधान कार्यालय कहाँ है? कार्यालय तब बताइएगा the Hague में अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का प्रधान कार्यालय the Hague में है, ठीक। नेक्स्ट, अर्थशास्त्र का जनक किसे कहते हैं? तब आप बताइएगा एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहते हैं। इनके इन्हें आपको पूंजीवादी व्यवस्था का भी, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का अर्थव्यवस्था का व्यवस्था का भी जनक इन्हें कहा जाता है। साथ ही साथ एडम स्मिथ ने wealth of nation, wealth of nation नेशन नामक पुस्तक जो है इन्हीं के द्वारा आपको लिखा गया है, ठीक ना। वेल्थ ऑफ नेशन इन्होंने ही लिखा है। प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स की रचना किसके द्वारा की गई? तो अल्फ्रेड मार्शल द्वारा प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स जो है ये किसके द्वारा लिखा गया? तो अल्फ्रेड मार्शल के द्वारा प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स लिखा गया। वहीं प्रोफेसर अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार कब प्रदान किया गया? तो प्रोफेसर अमर्त्य सेन भारतीय अर्थशास्त्री हैं, जिन्हें प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री भारतीय अर्थशास्त्री जिन्हें नोबेल दिया गया, ठीक ना। ये वर्तमान में अमेरिका में रह रहे हैं, अमेरिका की नागरिकता ले लिए हैं और साथ ही साथ इनकी अभी एक हाल ही में पुस्तक आई है, लेटेस्ट हाल की पुस्तक, हाल ही में पुस्तक एक आई है जिसे हम लोग क्या, इसका एक नाम है जिसे आपको जो है होम इन the world, ठीक ना, home in the world, in the world के नाम से जानते हैं। यह भी हाल ही में इन्होंने बड़ी चर्चित पुस्तक है। साथ ही साथ अमर्त्य सेन के विषय में ये आपको जो है अमेरिका में यू एस ए में निवास कर रहे हैं, ठीक ना, निवास करते हैं, भारत छोड़ के चले गए हैं। इन्होंने भारत में जो है शांति निकेतन से अपना शिक्षा दीक्षा ग्रहण किया है, ठीक है ना। शांति निकेतन, शांति निकेतन जो कि बेंगलुरु में है, जिसके स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा आपको किया गया था, ठीक। साथ ही साथ में ये आपको नास्तिक भी है, ये जो है एकदम धर्म कर्म से इनका कोई लेना देना नहीं, ये नास्तिक विचारधारा के भी है और जबरदस्त विद्वान है, ये जबरदस्त अर्थशास्त्री है। ज्यादा ज्ञान हो जाने के बाद लोग कुछ चीजों से बहुत ऊपर उठ जाते हैं, ठीक ना। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में किस राज्य में आपको समान नागरिक संहिता को लागू करने के लिए एक पैनल का गठन किया गया है? समान नागरिक संहिता जिसका उल्लेख आपको किसमें किया गया है? तो आर्टिकल नंबर चौवालीस, ठीक ना, अनुच्छेद चौवालीस में आपको समान नागरिक संहिता की बातें की गई है। गोवा प्रथम राज्य है जो लागू किया था, ठीक ना, प्रथम राज्य जो लागू किया, ठीक ना, जो लागू किया, लेकिन वर्तमान में राजनीतिक दशा में पूरे भारत में इसे लागू करने के लिए बड़ा जोर शोर से कानून और बड़ा हो हल्ला मचा हुआ है। लेकिन हाल ही में जो है गुजरात सॉरी उत्तराखंड राज्य के द्वारा आपको जो है एक पैनल गठित करने का सुझाव दिया गया, पैनल गठित किया गया है समान नागरिक संहिता पर, ठीक। तो ये महत्वपूर्ण बातें रही। हमारी संस्था के द्वारा आपको जबरदस्त तरीके से जो लिखी गई है लेखपाल की परीक्षा आपको टल गई है। जो लोग अभी तक परचेज नहीं किए और जिनका पेपर है, एक अभ्यास के तौर पर इसे परचेज कर सकते हैं और अपने आपकी सफलता में काफी सहायक भी होगा। तो यही उम्मीद करते हैं आप सबसे कि आपको जबरदस्त तरीके से चीजें समझ में आई होंगी। कमेंट बॉक्स में आप जवाब दीजिएगा कि आपके कितने प्रश्न सही हुए, चूंकि अब तक हम सब बहत्तर तिहत्तर श्रृंखलाओं को कर चुके हैं और चीजें आप सबको समझ में आनी चाहिए। यानी आप जोड़िए तो लगभग हंड्रेड पहुंचेगा, तो आप पैंतालीस सौ से ऊपर क्वेश्चन साढ़े चार हजार के लगभग क्वेश्चन कर चुके होंगे। यदि इतने में भी आपको चीजें नहीं समझ में आ रही हैं, नहीं सही हो रहा है, तो या तो ये दुर्भाग्य आपका है या मेरा, ठीक ना। तो हम सबका एक अथक परिश्रम आप सबको बुलंदियों की ओर ले जाने के लिए किया जा रहा है। आप सब सतत अनवरत रूप से निरंतर एक एक करके एक एक पायदान जो है, सोपान जो है, एक एक सोपान को चढ़ते चले जाइए और बुलंदी को प्राप्त करिए। यही शुभकामना के साथ जय हिंद, जय भारत, शुभ संध्या। आपका दिन और आपका रात्रि दोनों मंगलमय हो, इन्हीं कामना के साथ।